Hello दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel electronics for you पे। दोस्तों इस वीडियो में Doolittle method को मैं डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ, जिसमें Working rule और Example हम देखने वाले हैं। दोस्तों इसके पहले मैंने एक LU decomposition method पे डिटेल में वीडियो बनाया है, जिसमें इससे रिलेटेड जो भी छोटी-छोटी कंसेप्ट्स रहती है वो हमने एक्सप्लेन किया था। तो आप आई बटन पे जो लिंक फ्लैश हो रहा है उस पर क्लिक कर सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन में जाके इससे रिलेटेड जो छोटी-छोटी कंसेप्ट्स है वो देख सकते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो भी आप ये वीडियो पहले कंटिन्यू कर सकते हैं, उसके बाद वहाँ पर जाके आप ये वीडियो देख सकते हैं। देखिए दोस्तों, Doolittle method की जो steps है, इस ये चार मेन steps रहती है, जिसको मैं एक थ्री बाय थ्री का सिस्टम ऑफ इक्वेशन देके सॉल्व कर, करने वाला हूँ। तो एक थ्री बाय थ्री का सिस्टम ऑफ इक्वेशन देखेंगे तो अगर हमारे पास तीन इक्वेशंस कुछ इस तरह से है तो हमें सबसे पहले स्टेप रहती है हमारी create matrices of A X and B. तो हमें ए एक्स और बी ऐसे तीन मैट्राइसेस लिखने पड़ते हैं। ए मैट्रिक्स यानी ऑगमेंटेड मैट्रिक्स, जो कि कुछ इस तरह से रहेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three और A three one, A three two और ए थ्री थ्री, ये जो है ये सभी के सभी कोएफिशिएंट्स ऑफ अपने एक्स और वाई और जेड है। फॉर एग्जाम्पल ये A one one, A two one ये पूरे और ए थ्री वन ये एक्स के कोएफिशिएंट्स है, वाई के कोएफिशिएंट्स है A one two, A two two और ए थ्री टू। इसको हम कुछ इस तरह से लिख सकते हैं। और ये है हमारे जेड के कोएफिशिएंट। तो हमारे ऑगमेंटेड मैट्रिक्स में जो भी coefficients of X Y Z रहेगा हम उसको एक तो रो वाइज लिख सकते हैं एक्स वाई जेड के फॉर्म में, या फिर पूरे के पूरे एक्स के कोएफिशिएंट कॉलम वाइज लिखे, वाई के कोएफिशिएंट कॉलम वाइज लिखे और जेड के कोएफिशिएंट कॉलम वाइज लिख सकते हैं। ये हो गया हमारा ऑगमेंटेड मैट्रिक्स ए। इसके बाद एक्स रहेगा जो कि हमारा वेरिएबल वाला मैट्रिक्स रहता है। तो अपने वेरिएबल्स थे एक्स, वाई और जेड, हो सकता है यही वेरिएबल्स यहाँ पर एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री करके दिए रहेंगे। आपको ये जो भी वेरिएबल्स है इनको कॉलम मैट्रिक्स के फॉर्म में लिखना पड़ता है, जो हमने यहाँ पर दिखाया है। और आखिरी में है अपना कांस्टेंट वाला मैट्रिक्स बी, जो कि राइट हैंड साइड पे जो कांस्टेंट रहते हैं उसको हम लिखते हैं। फिर से ये भी एक कॉलम मैट्रिक्स है, B one, B two, B three, ये इसके कोएफिशिएंट्स है। आप एक तो ऐसे फॉर्म में लिख सकते हैं या फिर आप इसको directly A X equals to B के फॉर्म में लिख सकते हैं, जिसमें ए एक्स और वाई बी जो रहेगा वो यहाँ पर लिखा रहेगा। दोस्तों यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है, हमें पता होना चाहिए ए मैट्रिक्स कौन सा है, एक्स कौन सा है और बी कौन सा है, क्योंकि इसे इन्हें हम फर्दर हमारे यूज़ में लाते हैं। तो ये हो गया पहला स्टेप। सेकंड स्टेप जो रहता है वो रहता है हमें अपना जो मैट्रिक्स है ए, ऑगमेंटेड मैट्रिक्स ए, इसको लिखना रहता है एल यू के फॉर्म में। यहाँ पर एल यानी लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स और यू यानी अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स रहता है। तो इसको मैंने प्रीवियस वीडियो में डिटेल में एक्सप्लेन किया है, लेकिन सिंपली बताता हूँ कि लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स यानी जिसके ऊपर वाले जो एलिमेंट्स है, डायगोनल एलिमेंट के ऊपर वाले एलिमेंट्स ये जीरो होने चाहिए। और Doolittle के केस में ये जो लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है इसकी जो डायगोनल एलिमेंट्स है, इनके जो इसके जो डायगोनल एलिमेंट्स है ये वन होने चाहिए। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर डायगोनल एलिमेंट्स वन है और ऊपर वाली एंट्रीज जीरो है। सिमिलरली जो अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स रहेगा यह है इसके डायगोनल एलिमेंट्स, इसमें नीचे वाले जो एलिमेंट्स रहते हैं डायगोनल एलिमेंट्स के नीचे वाले एलिमेंट्स ये जीरो रहते हैं। तो ये हो गया अपर और लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। हमने लिखा है इसको A equal to L U के फॉर्म में। ये अपना ए मैट्रिक्स है, ये एल है और ये यू है। अब एल और यू का हमें लेना है मल्टीप्लिकेशन। अगर हम यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन लेते हैं तो क्या होगा, first row multiplied by first column. अब ऐसा अगर हम करते हैं तो ये one multiplied by U one one, इसका आंसर हो जाएगा यू वन वन. ये यहाँ पर जीरो है और जीरो है तो आगे वाली कोई भी टर्म नहीं आती है। ये हो गया पहला। इसके बाद में फर्स्ट रो सेकंड कॉलम से को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो इनका मल्टीप्लिकेशन भी देखिए सिर्फ यू वन टू ही हो जाएगा, बाकी वाली दो टर्म्स जीरो हो जाएगी। तो ये U one two. Similarly third वाला जो कॉलम है उसको मल्टीप्लाई करेंगे फर्स्ट रो से तो यहाँ पर यू वन थ्री मिलेगा। अब हमें क्या करना है, ये तो हो गया फर्स्ट रो, इसके बाद इसी तरह से सेकंड रो और फर्स्ट कॉलम को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें जो ये तो हमें U one one, U one two और यू वन थ्री मिली थी। नेक्स्ट टर्म जो मिलेगी हमें नीचे वाली, ये क्या मिलेगी, तो L two one multiplied by U one one, तो L two one multiplied by U one one, बाद में यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो है तो ये ज़ीरो ज़ीरो हो जाता है। बाद में हमें सेकंड रो और सेकंड कॉलम को मल्टीप्लाई करना है तो हमें मिलता है L two one U one two, और फिर इस वन से you to to को मल्टीप्लाई करेंगे और आखिरी टर्म ज़ीरो है तो वो ज़ीरो रहेगी। तो one multiplied by U two two तो ये हो जाएगा यू टू टू। तो सेकंड टर्म कुछ इस तरह से रहेगी। थर्ड टर्म फिर से इसको मल्टीप्लाई करना है थर्ड कॉलम के साथ, तो यहाँ पर L two one U one three, then यहाँ पर ये वाली वन है और ये प्लस यू टू थ्री है, तो यू टू थ्री। इसी तरह से हम मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन कंटिन्यू कर सकते हैं, जिसमें फिर third row first column, third row second column और थर्ड रो थर्ड कॉलम का इस्तेमाल करेंगे तो हम हमारे जो टर्म्स है कुछ इस तरह से हमें दिखाई देंगे। तो ये है उनका कंप्लीट मल्टीप्लिकेशन। ठीक है दोस्तों, इसके बाद हमें यही जो अपना स्टेप टू है इसमें अपना A equal to L U के फॉर्म में L और U के, इसके बाद हमें वैल्यूज़ मिल जाएगी। हमें क्या करना पड़ेगा, इसको रिस्पेक्टिव एलिमेंट्स के साथ कंपेयर करना पड़ेगा और वैल्यू पुट करके फिर सॉल्व करना पड़ेगा। फिर हमें A equal to L U के फॉर्म में इसे लिखना पड़ेगा, यानी लोअर और अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स की वैल्यूज़ हमें हर एक वैल्यू, ये जो एलिमेंट्स है इन सभी एलिमेंट्स की हमें वैल्यू मिल जाती है जो हम इसमें पुट करेंगे और फिर इसको A equal to L U के फॉर्म में लिखेंगे। उसके बाद हमारी जो स्टेप रहती है स्टेप नंबर थ्री, जिसमें हम L Y equal to B लिखते हैं। तो बेसिकली हमने क्या किया है, A X equal to B अपना पहला मैट्रिक्स था, बाद में हमने A equal to L U put किया था, तो A equal to L U अगर पुट करते हैं तो कुछ इस तरह से इक्वेशन मिलता है। अब इसमें हमने क्या किया है, U X equal to B assume किया है, U X equal to Y हमने अज्यूम किया है, तो इसीलिए अगर हम यहाँ पर y पुट करते हैं तो L Y equal to B हमें कुछ इस तरह से दिखता है। तो L Y equal to B हम यहाँ पर लिखेंगे तो कुछ इस तरह से, L यानी लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, Y अब हमने जो किया है ये एक कॉलम मैट्रिक्स हमें अज्यूम करना पड़ेगा जो कि B जैसा ही रहता है मोस्ट ऑफ द टाइम, और इसीलिए इन y के जो एलिमेंट्स हमने y1, y2 और y3 है ये अज्यूम की है। ठीक है दोस्तों, अगर हम ये पुट करते हैं फिर हम सॉल्व फॉर वाइज यानी y1, y2, y3 की वैल्यू यहाँ पर फाइंड करेंगे स्टेप थ्री में। और स्टेप फोर जो है वो है अपनी, जिसमें हम u x equal to y जो हमने अज्यूम किया था उसको सॉल्व करेंगे, जिसमें हम फिर x के x जो वेक्टर है उसकी वैल्यूज फाइंड करेंगे। x यानी अपना a x equals to B वाला जो x था पहले इक्वेशन में, तो वेरिएबल वाला मैट्रिक्स x, u यानी अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, और यह है y जिसकी वैल्यू अभी हमने कैलकुलेट की है। इनको सॉल्व करेंगे to find the values of x, y और z। और यही हमें करना था कि हमें roots of the equation find करने थे, तो ये x y z अपने रूट्स ऑफ द इक्वेशन है। एक Example से मैं इसको डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा। देखिए दोस्तों, ये है अपना Example जिसमें इक्वेशन, तीन इक्वेशन दिए हैं, तो ये फिर से एक थ्री बाई थ्री वाला मैट्रिक्स हो जाता है। अब हमें क्या करना है, हमें अब इसको A x equals to B के फॉर्म में लिखना है। तो step one, A x equals to B के फॉर्म में लिखेंगे। ए मैट्रिक्स यानी मैंने अभी बताया था कि coefficient of x, coefficient of x, y और जेड जो रहते हैं वो आप इसे रो वाइज लिख सकते हैं या फिर कॉलम वाइज। मैं अभी इसे रो वाइज लिखने वाला हूँ। तो ये है पहला कोएफिशिएंट वन, यहाँ पर टू और थ्री है, वन टू और थ्री, ठीक है। अब ये है सेकंड इक्वेशन के लिए टू माइनस वन और फिर से plus one. Then third equation के लिए है थ्री फोर और माइनस वन। तो ये हो गया अपना ए मैट्रिक्स। आप इसको डायरेक्टली ए इक्वल टू ये मैट्रिक्स लिख सकते हैं या फिर A x equals to B के फॉर्म में भी इसे लिख सकते हैं, जैसे कि मैंने प्रीवियसली बताया है। अब x यानी अपने जो वेरिएबल्स है, यहाँ पर x, y और z ऐसे करके वेरिएबल्स दिए हैं, तो मैं इसे x, y, z लिखूंगा। A x equals to B, B यानी अपना कांस्टेंट वाले जो एलिमेंट्स है वो कांस्टेंट एलिमेंट्स है फोर्टीन, थ्री और एट, इनको हमें कॉलम मैट्रिक्स के फॉर्म में लिखना पड़ता है। तो ये है अपना A x equals to Y वाला इक्वेशन। अब हमारे पास ए है, एक्स है और बी है। अब इन्हीं को हमें लिखना है। फर्दर हम अज्यूम करेंगे स्टेप टू में a equal to L U. तो अब हम a equal to L U यहाँ पर अज्यूम कर रहे हैं। ये है अपना ए मैट्रिक्स जो मैंने अभी अभी लिख, लिखा है। ये है L और ये वाला है U, जो एलिमेंट्स मैंने ऑलरेडी आपको बताए हैं। अब इनका मल्टीप्लिकेशन, L और U का मल्टीप्लिकेशन करना पड़ता है, तो A equal to L U यहाँ पर कुछ इस तरह से दिखेगा। ये ऑलरेडी मैंने एक्सप्लेन किया है कि हम मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपको लगता है ये L two one, L two three one, ये जो एलिमेंट्स है ये इस्तेमाल करने में हार्ड जाता है, तो कोई बात नहीं है। आपको सिर्फ क्या करना पड़ेगा, L two one, L three one की जगह पर ए बी सी ऐसे भी आप वैल्यूज़ रख सकते हैं। देखिए यहाँ पर सिर्फ नोटेशन की बात है, तो यहाँ पर उनकी जगह पर मैंने A B C D E F G जो भी नेक्स्ट एलिमेंट्स है उनकी जगह पर कुछ वेरिएबल्स इस तरह से इंडिकेट किए हैं। ये नोटेशन की बात है, तो हमने सिर्फ नोटेशन अलग तरह से किया है। अब क्या करना है, फिर से एल और यू का मल्टीप्लिकेशन करना है। तो एल और यू का मल्टीप्लिकेशन कुछ इस तरह से इस केस में होगा, अगर हमने ए बी सी ऐसे कुछ वेरिएबल्स अज्यूम किए हैं तो। तो ये भी एक ऑप्शन, ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है। ये हमेशा कुछ इस तरह से दिखेगा अगर आपने वेरिएबल्स बिल्कुल उस तरह से पुट किए हैं तो।
लेकिन मैं मेरे प्रॉब्लम में L two one L three one वैसे ही वैल्यूज़ वहाँ पर पुट करने वाला हूँ, जो कि इस तरह से दिखते हैं। मल्टीप्लिकेशन भी हमने कर लिया है, अब हमें सिर्फ कंपेयर करना है। पहला एलिमेंट है अपना ये वन और इधर है यू वन वन, इसीलिए हम यहाँ पर लिख सकते हैं U one one equal to one. ठीक है, सिमिलरली यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं यू वन टू यानी सेकंड एलिमेंट है अपना टू और यू वन टू की वैल्यू फिर हो जाती है टू। सिमिलरली यू वन थ्री की जो वैल्यू है ये हो जाएगी यहाँ पर थ्री, क्योंकि ये वाला है अपना थर्ड वाला एलिमेंट। अब नेक्स्ट रो पे आते हैं। सेकंड रो पे अगर हम आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये है L two one multiplied by U one one, तो सेकंड टर्म है L two one U one one, और इसको अगर हम ए के साथ कंपेयर करते हैं तो हमें वैल्यू मिल रही है यहाँ पर टू। अब देखिए यू वन वन की वैल्यू ऊपर दी है, अगर हम वहाँ पर पुट करते हैं यू वन वन की वैल्यू है वन, तो हमें एल टू वन की वैल्यू मिल जाती है equal to two. L two one की वैल्यू हमें मिल गई टू। सिमिलरली यहाँ पर है L two one U one two plus U two two. अब इसको कंपेयर करेंगे बीच में वाले बीच के एलिमेंट्स के साथ, तो ये है माइनस वन। अब यू वन टू की वैल्यू है टू, एल टू वन की वैल्यू है फिर से टू। ठीक है दोस्तों, तो यू टू टू हमें मिल जाता है ये, ये राइट हैंड साइड पे फोर जाएंगे तो यू टू टू की वैल्यू हमें मिल जाती है यहाँ पर माइनस फाइव। आखिरी में है यू वन थ्री जो यहाँ पर था, इसके नीचे है L two one U one three plus U two three equal to, इधर वाला जो एलिमेंट है वो है वन इक्वल टू वन है। अब एल टू वन की वैल्यू हमने पहले ही कैलकुलेट की है, ये है टू, एल वन थ्री की वैल्यू ऊपर दी है, ये है थ्री, और यहाँ पर यू टू थ्री की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है इक्वल टू वन, ये है सिक्स, सिक्स हो जाएगा, ये राइट हैंड साइड पे जाएगा तो निगेटिव हो जाएगा, इसीलिए यू टू थ्री की वैल्यू हमें मिल जाएगी यहाँ पर माइनस फाइव। दोस्तों बस इसी तरह से हमें फर्दर वैल्यूज़ कैलकुलेट करनी है। अब हमारी नेक्स्ट वैल्यू रहेगी L three one U one one equal to three, तो ये है कुछ इस तरह से, इसको सॉल्व करते हैं तो एल थ्री वन की वैल्यू मिलती है हमें थ्री। इसके बाद नेक्स्ट जो हमारा वैल्यूज़ है ये और ये है, इसको हम फोर और निगेटिव वन के साथ कंपेयर करेंगे रिस्पेक्टिवली और इनको सॉल्व करेंगे तो हमें एल टू थ्री की वैल्यू, एल थ्री टू की वैल्यू मिल जाएगी two upon five, that is equal to zero point four, और एल Three one L three one और ये वाला इक्वेशन अगर हम पुट करते हैं तो you three three की वैल्यू मिल जाती है निगेटिव एट। आप इसको चेक करके देख सकते हैं। इस तरह से हमें अब सभी की सभी वैल्यूज़ मिल गई है। अब हमारा नेक्स्ट काम क्या है, तो ये जो एलिमेंट्स है ये हमारा L और U वाला जो मैट्रिक्स है इसमें इसकी रिस्पेक्टिव वैल्यूज़ हमें पुट करनी है। अगर हम ऐसा करते हैं तो हमें A equal to L U के फॉर्म में ये दिखाई देगा। तो ये है अपना A मैट्रिक्स, ये है इधर वाला L और U। मैंने जस्ट क्या किया है, जो भी वैल्यूज़ है वहाँ पर पुट की है। यहाँ पर आप फाइव अपॉन टू की जगह पर, सॉरी ये टू अपॉन फाइव था, ये टू अपॉन फाइव की जगह पर आप ज़ीरो पॉइंट फोर भी पुट कर सकते हैं। इसको अगर आप कंटिन्यू सॉल्व करते जाएंगे, अब देखिए L और U तो मिल गया है। अब क्या करना है, जस्ट हमें इसको सॉल्व करना है। तो हमारी जो नेक्स्ट स्टेप है ये है स्टेप थ्री। स्टेप थ्री में हम क्या करेंगे, स्टेप थ्री है अपनी, हमने प्रीवियसली पुट किया था A X equals to B, अब ए की जगह पर एल यू मिल गया तो L U X equals to B. अब you x की जगह पर हम वाई पुट करते हैं तो इसीलिए यहाँ पर हो जाता है L Y equal to B. Since हमने अज्यूम किया है, क्या हमने अज्यूम किया है, U X equals to Y, तो ये अपने स्टेप फोर हो जाएगी U X equals to Y. तो हम हमें L Y equal to B solve करना है। तो स्टेप थ्री है हमारी L Y equal to B. इसमें एल यानी लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है, ठीक है। तो हमारा जो लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है हम लिख, लिखते हैं, यह है one zero zero, then two one zero, ठीक है। तो थ्री ये है टू बाई फाइव या फिर आप जिसे जीरो पॉइंट फोर भी लिख सकते हैं, और वन ये है अपना लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स एल, ठीक है। अब हमें L Y equal to B, अब वाई जो है एक जनरली यहाँ पर कॉलम मैट्रिक्स हो जाएगा, वाई जो के जो एलिमेंट्स है वो हमें अज्यूम करने पड़ेंगे वाई वन, वाई टू और वाई थ्री। फिर से ये भी नोटेशंस है, आप आपके हिसाब से इसको चेंज कर सकते हैं। और बी, बी के एलिमेंट्स थे, बी वाला मैट्रिक्स हमें लाना है, ये है फोर्टीन, थ्री और एट, यानी अपने जो कांस्टेंट एलिमेंट्स थे ये हम यहाँ पर पुट करते हैं। अब सिंपली हमें यहाँ पर भी मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन करना पड़ता है या फिर आप जिसे कहते हैं फॉरवर्ड सब्सटीट्यूशन। ये अगर हम सॉल्व करते हैं तो हमें मिलेगा one Y one equal to fourteen, यानी Y one equal to fourteen. देखिए सिर्फ कॉलम मल्टीप्लिकेशन किया, ये जीरो जीरो है। अब नेक्स्ट इक्वेशन हमें मिलता है two Y one plus y two. मैं सिर्फ कॉलम मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, सॉरी मैं सिर्फ मैट्रिक्स मल्टीप्लाई कर रहा हूँ यहाँ पर। अब हमें मिलेगा इक्वल टू थ्री। अब इसमें वाई वन की वैल्यू अगर हम फोर्टीन पुट करते हैं तो यहाँ पर हमें वाई टू की जो वैल्यू है वो मिल जाएगी माइनस ट्वेंटी फाइव। और आखिरी वाला जो एलिमेंट है ये है three y one plus two by five y two plus y three equal to eight. अब हमें क्या करना है, just y one y two y three की वैल्यू पुट करनी है, तो three into fourteen plus two by five multiplied by y two, y two की वैल्यू है minus twenty five plus y three equal to eight है। यहाँ पर इसको वैल्यूज पुट कीजिए, सॉल्व कीजिए, you will get value of y three and y three की जो वैल्यू है ये हमें यहाँ पर मिलेगी माइनस ट्वेंटी फोर। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गई अपनी स्टेप नंबर थ्री जिसमें हमने L Y equal to B solve किया है। अब अपनी स्टेप फोर बची है जो कि अपनी आखिरी वाली स्टेप है जिसमें हम u x equals to y solve करते हैं। अब आपको सिर्फ क्या करना पड़ेगा, यू देखना पड़ेगा क्या है, तो यू यानी अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है जिसकी जो वैल्यूज है मैं सिर्फ लिख लेता हूँ, आप पीछे जाके उसको चेक भी कर सकते हैं कि यू अपना क्या था। ये वाला है अपना यू मैट्रिक्स वन टू थ्री, ये माइनस फाइव माइनस फाइव और माइनस एट, यहाँ पर आपको वैल्यूज दिखाई देगी। ये है माइनस फाइव, ये भी है माइनस फाइव और ये है eight, minus eight. Upper triangular matrix में डायगोनल एलिमेंट्स के नीचे के एलिमेंट्स जीरो है, वो हमने लिख लिया है। X यानी अपना वेरिएबल वाला मैट्रिक्स x, y और z इसकी जो वैल्यूज है ये है, और आखिरी में है y जो अब भी हमने फाइंड किया है, जिसको y1 हमें मिला है फोर्टीन, y2 हमें मिला है ट्वेंटी फाइव और y3 जो है ये मिला है हमें माइनस ट्वेंटी फोर। तो हमने जो भी रिस्पेक्टिव वैल्यूज है वो पुट करेंगे हम, और इसको फिर अब नीचे से ऊपर सब सॉल्व करना है, यानी हमें बैक सब्सटीट्यूशन यूज़ करना है, क्योंकि यहाँ पर z वाला जो कोएफिशिएंट है ये छोटा वाला है, तो माइनस एट टाइम z, तो मैं यहाँ पर इसे बाजू में ही सॉल्व कर देता हूँ। देखिए minus eight z equal to नीचे वाला एलिमेंट है ट्वेंटी फोर, वो निगेटिव ट्वेंटी फोर है, माइनस ट्वेंटी फोर, इसीलिए z की वैल्यू आपको मिल जाती है यहाँ पर three, positive three, negative negative cut हो जाएगा। सिमिलरली सेकंड रो ये है, ये है माइनस फाइव वाई, सिर्फ वाई का कोएफिशिएंट है यहाँ पर, ये है माइनस फाइव जेड equal to minus twenty five. अब z की वैल्यू अपने पास है, यहाँ पर पुट करते हैं तो ये यहाँ पर ये हो जाएगा plus ten, y equal to हमें मिल जाएगा टू। आप इसको सॉल्व करके देख सकते हैं, y इक्वल टू टू मिल जाएगा। आखिरी वाला जो इक्वेशन है वो है x plus two y plus three z, हम बैक सब्सटीट्यूशन कर रहे हैं, इक्वल टू फोर्टीन। Y और z की वैल्यू ऊपर पुट करते हैं तो हमें फिर मिलेगी x की वैल्यू, और x की वैल्यू हमें मिल जाती है यहाँ पर वन। इस तरह से अगर हम x y z की वैल्यूज फाइंड करते हैं तो हमें x इक्वल टू वन मिलता है, y इक्वल टू मिलता है टू और z इक्वल टू मिलता है थ्री। तो इस तरह से हम LU decomposition इस्तेमाल करके roots of the equation find कर सकते हैं। यहाँ पर रूट्स है one two three for x y z respectively. तो ये हो गया अपना प्रॉब्लम। एक प्रैक्टिस प्रॉब्लम आप सॉल्व कर सकते हैं। Doolittle method में हमने यही स्टेप्स इस्तेमाल की। सबसे पहले a x equals to b किया, बाद में a equal to L U किया, थर्ड स्टेप में हमने l y equal to b किया और आखिरी स्टेप में हमने u x equals to y किया और फिर इस तरह से हमने जो रिस्पेक्टिव वैल्यूज़ है वो फाइंड किए हैं। तो प्रैक्टिस प्रॉब्लम कुछ इस तरह से है, इसको आप सॉल्व करके देख सकते हैं। इसका सिंपल आंसर मैंने एल यू, ये है अपना एल यू और वाई ये दिया है। आखिरी में एक्स वाई जेड ये तो अपना फाइनल आंसर रहेगा जिसे हम रूट्स ऑफ द इक्वेशन कहेंगे, जो कि हमें मिलता है फोर माइनस वन और फोर। Thank you.